तेज मंगल हो, सारे जग का तेज मंगल हो तेज शांती रहे, सारे पिश्व मेरे तेज शांती रहे और प्रात्ना एक विश्वास बीज बनेगी प्रात्ना एक विश्वास बीज बनेगी वो भी बीज है अगर सही डंग से तुमारी बेष्ट प्रात्ना तुम करते हो तो वह विश्वास बीज है सभी को शुभेच्छा, हैपी थाट्स, तेज ग्यान फांडेशन त्वारा आयोजित, ध्यान प्रात्ना पीज बूने के लिए आप सब का स्वागत करते हैं रोज हम सब मिलकर प्रात्ना करते हैं, ताकि हम खुद भी स्वस्त रह बाएं, और जो बीमार हैं, उन्हें भी हम अपनी प्रात्ना का बल पहुँचा पाएं तो आईए, ग्रहन शील रहते हैं और इस प्रात्ना का लाब लेते हैं सभी प्रात्ना करने के लिए आँखे बंद करके सीधे बैठें, विश्व शान्ती की प्रात्ना हे प्रमात्मा, सभी को प्रिग्या मिले, बुद्धी मिले, सद बुद्धी मिले ताकि वे अपने शरीर और मन का उप्योग उच्छत्म चुनाओ के लिए कर सकें उच्छत्म चुनाओ से मनश्य जनम सफल करें हे प्रमात्मा, हर मनश्य में आत्म सैयम बड़े और बड़े सैयम की शक्ती से सभी अपने स्वास्थ को ऐसी अवस्था में ले जा सके जहां पर कोई भी बिमारी चुन सके हर वातावरण में लोग स्वस्थर रह पाएं ऐसा आत्म सैयम हर मनश्य में पैदा हो हे प्रमात्मा, हर मनश्य विवेक द्वारा निर्धारित नियमों पर चले अद्रश्य नियम सभी पर काम करें सभी अद्रश्य नियमों पर काम करें ऐसी नियमा वली से सभी तंदृस्थ बन जाएं और दूसरों को तंदृस्थ करने में मदद करें है इश्वर, सभी अनंत अवेरनेस में भर जाएं शुब्रप्रकाश अनंत होश को हर जीव में पैदा करें सभी उस अनंत जागरती में स्वय को पहचान पाएं इसी जागरती में सभी अपने अंदर होने वाली प्रिक्रियाओं को समझ पाएं जूठी परस्नलिटीस समाप्त हो जाएं इसी तेज प्रकाश में मोडी परस्नलिटी जूठी परस्नलिटी वलीन हो जाएं अज्ञान मिट जाए असरक्षा का डर समाप्त हो जाएं सभी आसानी से अपना मंगल किसमे हैं देख पाएं इसी होश में स्वबोध प्राप्त करके सभी प्रेम आनन्द मौन में स्थापित हो जाएं सभी आत्म सैयम पाकर इश्वरिय अभिवक्ति करें इश्वर के गुणों को अपने शरीर द्वारा प्रकट करें यह संभव है यह हो रहा है यह हो चुका है पूरे गलोब पर वाइट लाइट हीलिंग लाइट अनन्त होश का प्रकाश चा रहा है कार्यक कर रहा है सभी के अंदर बदलाव आ रहा है रुपांतरन हो रहा है सभी ग्रणशिल हैं सभी इस प्रकाश का स्वागत कर रहे हैं आत्म न्यंत्रन से अपराद समाप्त हो रहा है सभी आत्म निर्वर बन रहे हैं सभी भाईचारे के साथ जी रहे हैं ऐसा सामराज्य प्रेम आनंद मौन का सामराज्य फैल रहा है सभी अपने शरीर पर विजय प्राप्त कर रहे हैं सभी इस राज्य में खुश हैं शुब्र प्रकाश में हर वाइरस हर विकार समाप्त हो गया है विलीन हो गया है ऐसी करपा के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद यह करपा बरस्ती रहे ज्यारी रहे धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद अन्त में अपने तप का बल जो बल अरजित किया है आपने ध्यान से, प्रार्थना से, समझ से वह अरजित बल सब कुलाब दे, इस शुद्ध भाव से, तपरपन करें, सभी दीरी दीरी आंके खुलें आईए सब क्रहनशील होते हैं एक चेतना संदेश सुनने के लिए गुरू का अरथे क्या है जो अंधेरे को प्रकाश के द्वारा गायब करता है तो ये प्रकाश आजाए, ये तरीका सामने आजाए, फिर आप समझ के साथ प्रातना करोगे और प्रातना एक विश्वास बीज बनेगी प्रातना एक विश्वास बीज बनेगी वो भी बीज है अगर सही डंग से तुम्हारी बेश्ट प्रातना तुम करते हो तो वह विश्वास बीज है और विश्वास बीज डालते ही अगला कार्य शुरू होता है वही हम एक एक कदम करके समझने का प्रयास कर रहे है तो पहले हमने समझा गुरू का रोल क्या है फिर हमने समझा कि जीवन इस तरह कार्यक करता है हम कुछ डालते है वह कई गुना बढ़कर हमें मिलता है जो किसान करता वही इंसान करे इतना ही सिक्रेट आप जान गए तो यह सब आसान है ऐसा मैं क्या डालू जिससे फिर जो मुझे मिले वो इश्वर से कम न हो गुरू पहले क्या सिखाएंगा तुमारी यह समस्या है तुमारी जरूत है अच्छा यह बीज डालो यह विश्वास बीज डालो अब तुमारा वो काम हो गया अच्छा ठीक है अब यह करो यह तुमारा काम हो गया अच्छा अब अल्टिमेट चीज चाहिए क्या सबसे बड़ी चीज चाहिए क्या तो अब कौन सा बीज डालना होगा कि वो बीज की परक देते है कौन सा बीज तेज बीज, जिसकी पर्क होँ, वह हम डालें, तो ऐशुर ही हमें मिलें। कौन सा बीज डालने के बाद शुर खुदा आता है। कुछ बीज डालते हो, तो ऐशुर खुद नही आता है। अपनी चीज हैं पेशते रहता है। अच्छा ये बीज डाला, इसको ये दे दो, उसने ये बीज डाला, इसको ये दे दो. मर एक समय आता है कि इनसा ऐसा बीज डालता है, उसको खुदी आना पड़ता है. नियम जो बना है, उसके लिए आना ही पड़ता है. अपने ही नियमों में बन्दा हुआ. एशुर क्या है, आपने ही नियमों में बंदा हुआ, कोई ऐसा कर सकता है न खेल खेल में, खेल में क्या करते है, हम ख وہी नियम बनाते हैं न, देखो इस लाइन्ज से बार नही जाना, क्यों, बनाते हैं, उससे मजा आता है, करम बोड पर लाइंज ही नहीं बनाओ, निकाल दो सब लाइंज, क्या होगा? खेल कर मता आएगा? नहीं आएगा, आप खुद ही लाइंज बनाते हो, फिर अच्छा लगता है, इश्वर ने भी खुद नियम बना इस अंसार के. अपने ही नियमों में बंद कर वह आता है, गुरु वह सीक्रेट्स बताता है, ब्रिज है, पुल है, यह बताता है, यह इसी तरह होता है, इंसान जब वह विश्वास रख पाता है, तो गुरु की आग्या का पालन करता है, अच्छा सुईकार करने के लिए कहा है, लगता तो इस्विकार करूँ मर अभी कहा है तो करना पड़ेगा करके देखते हैं एक एक करके वो जब करते जाता है रिजल्ट्स आती है परिणाम आता है और फिरकतार यह सब परिणाम आए तो मैं ultimate बीज डालूं सबसे बड़ा बीज डालूं सबसे बड़ी शक्ति प्राप्त करूं अगर यह हो जाए तो महा भाग्यशाली हो गए तो ऐसा क्या डालना है क्या विश्वास बीज डालना है विश्वास बीज सब काम कर सकता है सिर्फ आपको समझना बाकी है यह तो पता चल गया है विश्वास बीज से सब कार्य होने वाले है जो भी आप चाहते हो अब यह कर पालन करना है, डाल कर चले नहीं जाना है, जमीन छोड़कर रुखना है, पेशंस रखना है, अगर ये सब नियम पालन किये, तो सब होने वाला है. जो आप चाहते हो जिसमें ना सरफ आप आनंदित होगे आपके आजुबाजु में जो भी है सभी आनंद लेने वाले है तो नियम समझ लो ये जीवन का नियम क्या है नियम है दिया जाता है फिर लिया जाता है दिया जाता है फिर लिया जाता है आप ये नियम उल्टा हो गया है लिया जाता है फिर दिया जाता है लिया जाता है मिलता नहीं इसलिए देते नहीं मिलता नहीं इसलिए देते नहीं देते नहीं इसलिए मिलता नहीं सब गड़बड हो गई यह थोड़ा सा फरक आ गया मगर सब गड़बड हो गया हर एक रुका हुआ है कोई और दियान देगा तो मैं दियान देऊंगा कोई और मेरा बड़े याद रखेगा तो मैं उसका बड़े याद रखूंगा मेरा नहीं याद किया मैं क्यों याद करूँ मुझे गिफ्ट नहीं दी मैं क्यों दूँ तो रूल उल्टा हो गया तो सभी रूल को सीधा करके आपको बताया जाए प्रार्थना और मार्ग दर्शन का सभी ने लाब लिया आईए यहीं पर समाप्त करते हैं कल फिर मिलेंगे तब तक के लिए धन्यवाद तेज ग्यान के प्रकाश में सर्शरी के शिक्षाओं पर आधारित अद्रश्य पित्रदोश मिटाने की युक्ति अपने पूरवजों का सच्चा शराद कैसे करें लिबरेशन तो आज ही इस शिवर के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करें अधिक जानकारी के लिए दिये गए फोन नंबर्स पर संपर्क करें संपूर्ण स्वास्त्य शिवर योग य आरोग य य योगा यह पांच दिवसिय निवासी शिवर होने जा रहा है मनन आश्रम पर 21 से 25 सितंबर 2022 अतह एक स्वस्थित तंद्रुस्त और सकारात्मक जीवन जीने के लिए आज ही इस शिवर में अपना रजिस्ट्रेशन करें अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें ओनलाइन महा आस्मानी परमग्यान शिवर आपके सुविधा के लिए यह ओनलाइन शिवर तीन भागों में लिया जाएगा बुनियादी सत्य शिवर 24 और 25 सितंबर 2022 ब्राइट रिस्पॉंसिबिलिटी शिवर 2 अक्तूबर 2022 महा आस्मानी शिवर 15 और 16 अक्तूबर 2022 चिंता तनाव और दुख से मुक्त खुशहाल जीवन पाने के लिए आज ही इस शिवर में अपना रिजिस्ट्रेशन करें अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें